Hello dear students, I hope कि आप अच्छे से होंगे। आज मैंने आपके लिए jkbose physics class twelfth chapter second current electricity के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक्स लाए हैं। देखते हैं हम कि कौन कौन सा टॉपिक जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा आपके बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। पहला जो टॉपिक होगा जो इम्पोर्टेंट है वो है Ohm's law using concept of drift velocity, इसकी डेराइवेशन, इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। Then second, variation of resistance with temperature in metallic conductors. जो थर्ड इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के वो है distinguish between resistance and resistivity, और जो भी वहाँ पे टर्म्स है जैसे कंडक्टिविटी है, कंडक्टेंस है, उसको आप अच्छे से देख लो, देख लीजिएगा। वहाँ से भी एक या दो कोई टर्म आ सकती है, क्योंकि लास्ट ईयर्स के पेपर देखे गए यह term resistance, resistivity, conductance, conductivity, इनमें से एक न एक टर्म आ ही जाती है एग्ज़ाम में। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है relation between drifted, drift velocity of electron and electric current, इसको आप अच्छे से देख लोगे। Then derive, derive the relation R is equal to M L by N E square A T, इसको भी आप अच्छे से देख लोगे। उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर, इसकी डायग्राम और इसकी वर्किंग, ये आप अच्छे से देख लोगे। अब जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है किरचॉफ्स लॉ, ये आप अच्छे से पढ़ोगे और इसके रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए हैं आज तक एग्जाम में प्रीवियस ईयर्स में, उसको भी आप अच्छे से करोगे। साइन कन्वेंशन आप देखोगे। Then principle of Wheatstone bridge और वर्किंग ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज, इसकी डायग्राम ये आप अच्छे से देखोगे। Then principle and working of metre bridge, यह भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के, इसको भी आप अच्छे से देखोगे। Then E M F of two cell using potentiometer, यह आप देखोगे, इम्पॉर्टेंट है ये भी। Then internal resistance of cell using potentiometer, यह भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक बनता है यहाँ से भी। आपके एग्ज़ाम में यहाँ से भी क्वेश्चंस बहुत बार आए हुए हैं। और आपको क्या करना है, जितने भी आपके एन सी ई आर टी में क्वेश्चंस दिए हैं एग्जाम्पल्स या चैप्टर के बाद में जो भी क्वेश्चंस दिए हैं, वो आप अच्छे से करोगे। Then numericals कहाँ से आने की ज़्यादा चांसेस है आपको? वो है पोटेंशियोमीटर के और पोटेंशियल डिफरेंस पे। जितने भी आज तक न्यूमेरिकल्स आए हैं या आपके पास इसके रिलेटेड जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं, उनको आप प्रैक्टिस करोगे। क्योंकि यहाँ से यहाँ से ज़्यादा चांसेस है क्या आने के, न्यूमेरिकल आने के।